Prayagraj में इस वर्ष सुदूर साइबेरिया से पक्षी आ गए हैं। वर्षा ऋतु की समाप्ति और ठंड की आहट के साथ ही ये पक्षी पवित्र गंगा जमुना के Sangam तट पर लोगों के आकर्षण का केंद्र बने हैं। इनके आने से Prayagraj Sangam की खूबसूरती बढ़ गई है और नजारा बेहद मनमोहक है। ये पक्षी सुबह सवेरे उड़ान भरते हैं और पर्यटक भी इन्हें कुछ ना कुछ दाना खिलाते हैं। इनकी संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है।
हाँ, पंछियों के बारे में बहुत कुछ सुना है। तो हम लोग ने यानी कि बोट से गए, पंछियों के पास तक पहुँचे तो बहुत कुछ देखा। तो पंछियों को जाते हुए, दाना भी खिलाते हुए देखा और अच्छा भी लगा। बहुत पास से देखा पंछियों को, तो बहुत बेस्ट थे।
कितने आकर्षण आकर्षण है इन पंछियों में और किस तरह
इन आँखों बहुत से हैं यहाँ के, इन पक्षियों के बारे में बहुत कुछ सुना था, तो हम लोग आज भी आए, यहाँ से देखा। वैसे सुना था, आज स्वयं बहुत अच्छा लगा, बहुत सुंदर लगा।
कैसा लगा?
हम लोग यहाँ घूम रहे हैं।
नाम
यहाँ पे तीन नदियों का मिलन होता है। खूबसूरती 12 साल के पश्चात यहाँ महाकुंभ का भी आयोजन होता है, जिससे जोर शोर में यहाँ बहुत तैयारियाँ भी चल रही हैं। माननीय अपने सीएम महोदय श्री योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा कार्यशैली को बढ़ावा देते हुए बहुत सुंदरता का दृश्य दिखाई पड़ रहा है। वह यहाँ पक्षी, सागरीय पक्षियों के बारे में बहुत सुना था, तो आज इस दिलदार को मैंने अपने नवीन आँखों से, अपने हाथों से दाना चुगाते हुए काफ़ी अच्छा महसूस किया। तो ये खूबसूरती व नेचुरली व प्राकृतिक नज़ारा देखने को मिला, काफ़ी बहुत अच्छा महसूस कर रहे हैं।
कितना अच्छा लग रहा है?
ये टूर एक और एक आकर्षित हो गया इस चीज़ को लेते हुए।
ये पंछी इस टाइम आए हुए हैं, इसी महीने में आते हैं और ये पूरा गर्मी के महीने में चली जाती हैं।
सामने
इससे आने से पर्यटन का बढ़ावा होता है, यात्री जो है एंजॉय करते हैं।
किस तरह से इस समय का माहौल है?
इस टाइम बहुत ज़्यादा अभी भीड़ नहीं है। अभी एक महीने बाद ढेर सारी भीड़ हो जाएगी तो अच्छा माहौल हो जाता है।